प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी ने रविवार को काशी महाकाल एक्प्रेस का चांदौली के पड़ाव से शुभारम किया, जिसको लेकर प्यूश गोहल ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी को री ट्वीट भी किया नरेंद्र मोदी ने ट्वीट में लिखा कि आज श्रद्धा वा आस्था के प्रती उंकारीश्वर, महाकालेश्वर वा काशी वेश्वनाथ जोतरलेंगो को जोड़ने वाली काशी महाकाल एक्सप्रेस ट्रेन का शुभारम किया गया है यह ट्रेन धारमिक पर्यटन के साथ ही छेतर की आर्थिक प्रगिती में भी महातुपूर्ण भूमिका निभाएगी जानकारी के मताबिक महाकाल एक्सप्रेस यात्रियों को आध्यात्मिक एहसास भी कराएगी छेतरिय प्रबंधक अशुने श्रिवास्तो ने बताया कि महाकाल एक्सप्रेस में यात्रियों का खास ख्याल रखा गया है इसमें चलने वाले यात्रियों के मनुरंजन और आध्यात्मिक एहसास के लिए भजन कीरतन का आयोजन होगा आज शुरुवाती दिन में एक मन्डली जाएगी जो भजन कीरतन गाएगी इसके बाद 20 फरवरी को भी एक मन्डली का आयोजन होगा इसके बाद लगातार कैसट के माध्यम से एनाउंसमेंट के जर्ये लोग भजन कीरतन सुन सकेंगे वारानसी से इंदौर के बीच 20 फरवरी से चलाई जाने वाली काशी महाकाल एक्सप्रेस में आठ विबिन तीर्थ स्थलो के भ्रमण का पैकेज भी होगा आयार सीटी से ने वारानसी, अयोध्या, प्रयागराज, इंदौर, उज्जैन, भोपाल के धार्मिक वा परियतन स्थलों के लिए पैकेज तयार किया है रिल्वे के अधिकारी बताते हैं कि काशी महाकाल एक्सप्रेस, यूपी और मध्य प्रदेश के प्रमुकधार्मिक स्थलों को जाने वाले परियतकों को बेहतर सोविधा देगी इससे दोनों ही प्रदेशों के परियतन को बढ़ावा मिलेगा काशी दर्षन का एक पैकेज 6,010 रुपय का होगा जिसमें वारारसी के घाट, काशी विशुनात मंदिर, संकट मोचन मंदिर, दशाश्वमेग घाट पर गंगा आरती शामिल है काशी दर्षन 2 का पैकेज 8,110 रुपय का होगा जिसमें सारनात के दर्शन को भी जोडा जाएगा काशी प्रयाग दर्शन 10,050 रुपए का होगा जिसमें काशी के दो स्थानों के साथ प्रयाग का संगम तड़ भी रहेगा क्या होगा ठ्रेन का रूट यह ट्रेन, इंदौर, भोपाल या उजयन से चलकर वाराणसी आने वालों के लिए कुल पांच पैकेज की शुरुवात की गई है जबकि वाराणसी, इलहाबाद और लखनव से जाने वालों के लिए चार पैकेज दिये जा रहे हैं पैकेज में यात्रियों के रुकने, खानपान और मंदिरों वा परियतन स्थलों पर भ्रमण की ववस्थार रहेगी यह पैकेज ओनलाइन लिए जा सकते हैं इसके अलावा ट्रेन में सफर कर रहे अने यात्री भी चाहें तो उसी समय भुकतान कर पैकेज में शामिल हो सकते हैं ट्रेन सपताह में दो दिन मंगलवार और गुरवार को वारानसी से चलेगी यह लखनव, कानपुर, बीना, भोपाल, उज्जैन होते हुए इंदोर तक पहुँचेगी इंदोर से बुधवार और शुक्रवार को उज्जैन, भोपाल, बीना, कानपुर और लखनव होकर वारानसी जाएगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो हमारे फेस्बुक पेज पर लाइक करें और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें झाल झाल